नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सारे लोग बहुत अच्छे होंगे। SD Sainik School के चैनल पर एक बार तहे दिल से आपका आपका मेंटर मोहित मैं स्वागत करता हूं बच्चों। I hope कि पढ़ाई अच्छी चल रही होगी बच्चों। तो बेसिकली देखा जाए कि Sainik School के फॉर्म आउट हो चुके हैं और बहुत खुशी की बात है, दिवाली का बहुत प्यारा गिफ्ट हम लोग को मिल चुका है। वो छोटे छोटे बच्चे जिनके लाखों सवाल थे कि सर तैयारी कर रहे हैं, फॉर्म आएंगे नहीं आएंगे, अक्टूबर में आएंगे, नवंबर में आएंगे, तो बेटे आपकी इंतजार की घड़ियां खत्म हो चुकी है मेरे प्यारे बच्चों। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करके अपने आप को प्रूव करके दिखाना है कि सर हम कितना बेहतर कर सकते हैं और हम सिलेक्शन सैनिक में ले सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन मेरे आज के जो टॉपिक है बेटा वो है इंपॉर्टेंट डेट्स। देखिए फॉर्म आ चुके हैं, अब हमें पता होना चाहिए कि कौन सी तारीख को क्या होने वाला है। बेटा सब कुछ फिक्स रहता है, ऐसा नहीं कोई चीज आगे पीछे हो। हालांकि फॉर्म की डेट कभी आगे पीछे हो जाती है बट ये फिक्स रहता है क्योंकि एनटीए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इसे कराती है बच्चों, तो कोई भी ऊपर नीचे नहीं होता है। मैंने आपको फिर भी बोला था कि फॉर्म चाहे नवंबर में आए चाहे अक्टूबर में आए, एग्जाम आपका जनवरी में होगा, ऐसा नहीं होगा कि एग्जाम बहुत ज्यादा आगे चला जाए। तो वही हमारी बात प्रूव हुई बेटा आपके सामने। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं बच्चों की हमारी आज इस वीडियो में क्या कुछ खास होने वाला है। हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो यहाँ पे बात की जाए बेटा 2024 का बुलेटिन आ चुका है। अगर आपको भी ये डाउनलोड करना है तो आप बेसिकली डाउनलोड कर सकते हैं इसको। किससे डाउनलोड कर सकते हैं, आप जा सकते हैं इस वाली साइट पे। जो साइट हमारी रहेगी वो रहेगी A I double S double E dot N T A online dot in, ये साइट हमारी रहेगी। एक बार मैं फ्री ब्लैंक स्पेस पे मैं इसको फिल कर देता हूँ बच्चों। साइट हमारी रहेगी A I double S double E dot N T A online dot in. N T A का मतलब आपको पता ही है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो कि ये करा रही है। तो ये साइट हमारी बच्चा होने वाली है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं पूरे बुलेटिन को और एक एक करके पेज आराम से पढ़ सकते हैं, क्योंकि बहुत से बच्चों का टाइम भी नहीं होगा पढ़ने का, तो उनके लिए फिर से मैं वीडियो लेके आया हूँ बेटा। हम लोग यहाँ बात करने वाले हैं किस चीज़ की, जो एप्लीकेशन फॉर्म है बच्चा वो आपके निकल चुके हैं। एप्लीकेशन जो फॉर्म आपके रहेंगे बच्चों वो आपके निकल चुके हैं, वो निकले हैं सात नवंबर दो हजार तेईस से लेकर के सोलह दिसंबर दो हजार तेईस। बच्चों एक महीने से ज्यादा टाइम मिल रहा है आपको, एक महीने से ज्यादा टाइम है, बहुत प्यारा टाइम है, पीक टाइम है, आप आराम से फॉर्म को भर सकते हैं। सोलह सत्रह से बात करें तो सात सात चौदह, एक महीना ये हो गया और दस से पंद्रह दिन ऊपर यहाँ पे मिले, तो बोले एक से लेकर डेढ़ महीने तक का टाइम आपको मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से फॉर्म भरिए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें, ठीक है बच्चों। अच्छा, अब यहाँ पे क्या है, लास्ट सबमिशन की डेट क्या है, सोलह तारीख। सोलह तारीख रहेगी, सोलह दिसंबर Last Date रहेगी फॉर्म को सबमिट करने की। अच्छा, यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म क्या है, अगर आप जनरल वार्ड से बिलोंग करते हैं या फिर ओबीसी वार्ड से बिलोंग करते हैं बच्चों, ये बहुत जरूरी है। जनरल या फिर ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपकी फीस जो रहने वाली है वो साढ़े छह सौ रुपए रहने वाली है। लेकिन अगर आप एससी कास्ट मतलब शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं तो आपकी फीस जो रहेगी पांच सौ रुपए रहने वाली है। बहुत प्यारा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे जो चीजें हमारे सामने आती हैं बच्चों, यहाँ जो चीजें हमारे सामने आती हैं वो आती हैं ये वाली डेट्स, ये वाली डेट्स हमारे सामने आती हैं, इनको हम लोग कैसे कवर करेंगे बच्चों। अब यहाँ पे देखेंगे सर हमारा एग्जाम कब होगा, हमारी करेक्शन विंडो की डेट कब खुलेगी, हम लोग कितने से कितने बजे तक एग्जाम होगा। बच्चों ये बहुत प्यारी डेट है और इसको जरा समझिएगा बहुत प्यार से। अगर मैं बात करूं करेक्शन विंडो की बात, ठीक है, अगर आपके फॉर्म में कोई गलतियां हो जाए तो करेक्शन विंडो की जो डेट खुली रहेगी बेटा वो खुली रहेगी हमारी 18 दिसंबर से लेकर के 20 दिसंबर। मेरे प्यारे बच्चों 18 दिसंबर से लेकर के 20 दिसंबर। अगर ये डाउनलोड करने की बात करें तो आप लोग डाउनलोड अनाउंस एनटीए की वेबसाइट पर आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। डेट ऑफ एग्जामिनेशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट डेट बेटा, बहुत बहुत important date, date of examination आपकी जो रहेगी वो रहेगी 21 जनवरी 2024। 21 जनवरी 2024 लिख लेना, जहां तैयारी कर रहे हो तो वो आपको गोल याद रहे कि 21 जनवरी 2023 को आपको परफॉर्म करना है अच्छे से कि हमने कितना सीखा और हमने कितना जाना है, ठीक है। छोटी सी बात कि ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन इसमें कवर कर लेते हैं कि exam for admission class six डेढ़ सौ मिनट मिलेंगी हमें, examination of admission of class ninth एक सौ अस्सी मिनट, मतलब यहाँ जो मिलने वाला है आपको ढाई घंटे मिलने वाले हैं और यहाँ पे आपको मिलने वाले तीन घंटे, ठीक है। We can say कि दो घंटे दो घंटे थर्टी मिनट और यहाँ पे पूरे तीन घंटे मिलने वाले हैं। टाइम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो examination of admission of class six दो बजे से लेके साढ़े चार बजे तक और यहाँ पे दो बजे से लेके पांच बजे तक, मतलब फिर से वही बताया मैंने, वहां ढाई घंटे का टाइम और यहाँ पे पूरा तीन घंटे का टाइम। या जो वेबसाइट आपको दे रखी है बेटा वो है www.nta.ac.in या फिर आप कर सकते हैं exams.nta.ac.in और AISSEE आप लगा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट, जब रिजल्ट की डिक्लेरेशन की बात की जाए तो जहां पे एग्जाम होगा, सपोज करो कि एग्जाम आपका हुआ है कब, एग्जाम आपका हुआ है जनवरी में, इक्कीस जनवरी को, ध्यान रखना मार्च में आपका रिजल्ट आ जाएगा बिकॉज चार हफ्ते हमारे रहेंगे उसके जनवरी फरवरी के, और एक हफ्ता इधर मान लेते हैं जनवरी का, तो यहाँ पे छह वीक बोला गया है, छह वीक मतलब मार्च के फर्स्ट वीक में, मार्च के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट बेटा यहाँ पे आ जाएगा, मार्च के फर्स्ट वीक में, मार्च के फर्स्ट वीक में, फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में ऐसे लिख दे रहा हूँ, फर्स्ट वीक ऑफ मार्च, तो यहाँ पे आपका रिजल्ट क्या हो जाएगा, आ जाएगा, रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर आपका हो जाएगा बच्चों। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स आज के एग्जाम में आपकी रहने वाली है, आज की वीडियो में आपके रहने वाली है बच्चों। और यहाँ पे एक चीज हमारे सामने आती है कि सर और कोई डेट तो यहाँ पे नहीं है, जी नहीं, और कोई डेट आपकी नहीं है, पूरी डेट हमने बता दी है। तो एक बार फिर से एक और फरमा देंगे बेटा इसकी तरफ कि आपके जो फॉर्म है बेटा सात नवंबर 2023 से लेकर के सोलह दिसंबर 2023 तक आ चुके हैं। जो आपका फॉर्म है वो 21 जनवरी 2024 को होने वाला है। करेक्शन विंडो आपकी 18 से लेकर के 18 दिसंबर से लेकर के 20 दिसंबर तक खुलेंगी। जो एग्जामिनेशन की टाइम की बात करें बच्चों, अगर एग्जामिनेशन फीस की बात करें बच्चों तो साढ़े छह सौ रहेगा आपका किसके लिए, जनरल ओबीसी के लिए, और एससी एसटी के लिए रहने वाला हमारा पांच सौ रुपए।
अगर टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो हमारे जो क्लास सिक्स के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए ढाई घंटे का टाइम, अगर क्लास नाइन्थ की बात करें तो उनके लिए जो रहेगा हमारा तीन घंटे का टाइम। पेपर एग्जाम पैटर्न हमारा क्या रहेगा, ओएमआर सीट पे, मतलब ओएमआर सीट, ओएमआर सीट पे आपका एग्जाम होगा। मतलब जिस तरीके से अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो चार सर्कल आपके सामने ऐसे बने आएंगे, ए बी सी डी, मतलब यहाँ ए, यहाँ बी, यहाँ सी और यहाँ डी। जैसे कोई भी आपको एग्जामिनेशन तो आपको क्या करना है, बी वाले ऑप्शन को ऐसे मतलब प्रॉपर तरीके से फिल करके आना है। ऐसा नहीं कि आपने ऐसे करके कर दिया या ऐसे करके पॉइंट लगा दिया या ऐसे आधा फिल कर दिया, बेटा तीनों काट दिए जाएंगे, ध्यान रखना। ध्यान रखना कुछ कुछ चीजें मेरी बहुत बारीकी से समझ लेना बच्चों, वहां आपकी बिल्कुल भी गलती नहीं होनी चाहिए। तो एक बार से फिर से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैं स्लाइड को फिर से बड़ी कर दे रहा हूं बच्चों, स्लाइड को फिर से बड़ी कर दे रहा हूं, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग। इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन डेट की, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है जहां पे हमारा एग्जाम होने वाला है बच्चों, ठीक है। उससे पहले चलते हैं ऊपर वाली एक बार स्लाइड पे, ऊपर वाली स्लाइड पे चलते हैं। ऊपर वाली स्लाइड में क्या कुछ खास था, ऊपर वाली स्लाइड में था कि हमारी एग्जामिनेशन डेट कब से कब तक है, हमें पता है सर एग्जाम जो हमारी फॉर्म भरने की डेट है वो सोलह दिसंबर, हमें सोलह दिसंबर का वेट बेटा बिल्कुल भी नहीं करना, उससे पहले ही हमें पूरा एग्जाम क्या कर देना है, पूरा फॉर्म फिल के कर देना है। और ध्यान रखना जो रजिस्ट्रेशन नंबर और जो पासवर्ड आपको मिले बच्चा उसको संभाल के कहीं लिख लेना, बिकॉज जब एडमिट कार्ड आपके रिलीज होंगे तो वही सारी चीजें आपके सामने आने वाली है। तो बेटा इसी के साथ अपनी वीडियो को एंड करते हैं। आई होप कि आप अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे और मेरी उम्मीदें हैं सभी बच्चों से जो तैयारी कर रहे हैं, आई होप कि आप सिलेक्शन लें और मेरी वार्म विशेष है दिवाली की, आप लोग सिलेक्शन लें। और आपको थीम हमारा पता ही है कि ये दिवाली पढ़ाई वाली, इसके साथ अपनी तैयारी करें और keep learning. Thank you so much, bye bye, take care and love you all. और हाँ, वन मोर थिंग, अगर आप चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और क्या करना है, सब्सक्राइब करने के साथ आप शेयर भी करना है ताकि आपके बाकी फ्रेंड्स को भी मिल जाए। ओके बेटा, bye bye and keep learning.